Hello class ninth, welcome to learn with ZENITH GURU। मैं हूं निकी पंडित और आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, देखो लास्ट क्लास में हमने थ्योरी पढ़ा था CONCENTRATION ऑफ अ solution. तो अब हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है कि हम एक बार NCERT की रीडिंग कर लें, है ना, ताकि कोई भी टॉपिक हमारा छूट ना जाए। स्टार्ट करते हैं फटाफट से NCERT की रीडिंग। तो हमें कहाँ से रीड करना है? CONCENTRATION ऑफ अ solution से। CONCENTRATION ऑफ अ solution क्या होता है? CONCENTRATION से हमें ये पता चलता है कि कितना solute किसी भी गिवन solution में प्रेजेंट है, उसी को हम CONCENTRATION बोलते हैं। solute ज्यादा अमाउंट में भी प्रेजेंट हो सकता है और कम अमाउंट में भी प्रेजेंट हो सकता है। जब solute solvent के अंदर ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं कंसंट्रेटेड solution. बट वही जो solute है वो लेस क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं डाइल्यूट solution. क्लियर है? देखो, we observe that group A and B contain different shades of the solution. So we understand that in a solution the relative, यहाँ पे यहीं से हमें पढ़ना था, इससे पहले का हमने प्रॉपर्टी ऑफ solution तक तो कवर कर लिया है, राइट? ठीक है, के बाद हाँ, property of solute and solvent that can be varied depending upon the amount of solute present in a solution, it can be called dilution. अगर अमाउंट कम है solute का तो डाइल्यूशन बोलेंगे, और अगर अमाउंट ज्यादा है solute का तो हम बोलेंगे कि कंसंट्रेटेड है वो, कंसंट्रेटेड और saturated solution. Dilute and concentrated are the comparatively terms in activity 2.2. The solution obtained by group A is diluted as compared to the B obtained by the group B. देखो सिंपल है, अगर देखो देख के ही आपको पता चल सकता है कि कौन सा solution डाइल्यूटेड है, कौन सा कंसंट्रेटेड है। क्लियर है? यहाँ पे एक टर्म दिया हुआ है सैचुरेटेड solution. सैचुरेटेड solution का मतलब जानो क्या होता है, जब भी solvent के अंदर solute डिसॉल्व होना बंद कर दे, जब solvent की टेंडेंसी खत्म हो जाती है solute को अपने अंदर डिसॉल्व करने की, उस पॉइंट को कहते हैं कि saturation पॉइंट आ गया है, यानी कि अब कोई भी चेंजेस हमें देखने के लिए नहीं मिलेंगे, चाहे एक बूंद डालो चीनी का या फिर 10 चम्मच चीनी डाल दो, वो डिसॉल्व नहीं होगा। उस पॉइंट को क्या कहते हैं? saturation पॉइंट आ जाता है। जैसे कि मान लो कि आपके सिक्स क्लास में 80% आए, सेवेंथ में भी 80 आया, एट्थ में भी 80 आया और अब नाइन्थ में आप 80 लेकर आने वाले हो, तो 80 80 80 क्या है, एक फिक्स ट्रेंड आपका चलता जा रहा है, कोई चेंजेस देखने के लिए नहीं मिल रहा है, उस पॉइंट को कहते हैं हम saturation पॉइंट। saturation के साथ ही आता है UNSATURATION। अब UNSATURATION क्या होता है? saturation से पहले के जितने भी प्रोसेस होते हैं, यानी कि जब solvent की टेंडेंसी होती है solute को अपने अंदर ऐड करने की, अपने अंदर डिसॉल्व करने की, उसको हम बोलते हैं अनसैचुरेटेड solution. क्लियर है?
अब इतना हमने देख ही लिया तो एक और टर्म जान लो, SUPERSATURATION। SUPERSATURATION क्या होता है? सुपर SUPERSATURATION का हम यूज कब करते हैं? जब हम चाशनी बनाते हैं गुलाब जामुन की खास करके। देखो होता क्या है कि हमें पता है कि एक टाइम ऐसा आएगा जब पानी के अंदर चीनी घुलना बंद हो जाएगा, बट हमें चाशनी बनानी है तो हम क्या करेंगे, उस पानी को हीट कर देंगे। जैसे ही हमने पानी को हीट किया, जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो मूव करने लग जाएंगे, बीच में जगह बन जाएगी और, और solute हम उसमें ऐड कर सकते हैं। तो ऐसा जब हम क्या करें, टेंडेंसी को बढ़ा दे solvent की, उसके अंदर और solute ऐड कर सके, तो उसको कहते हैं हम सुपर SUPERSATURATION। क्लियर है? अब एक्टिविटी 2.3, एक्टिविटी 2.3 है, take approximate 50 ml of water and each in each in two separate beakers. 50 ml ले लो अलग अलग बीकर में, add salt in one beaker and sugar in sugar और बेरियम क्लोराइड, इन दोनों में से आप कुछ भी ऐड कर सकते हो सेकेंड बीकर में, और फिर उसके बाद उसको कंटिन्यूअसली स्टिर करना है। When no more solute can be dissolved, heat the content of the beaker to raise the temperature by adding 5 degree. हम उसमें तब तक वो चीजें ऐड करते रहेंगे जब तक वो ऐड हो रहा है, बट जैसे ही वो ऐड होना बंद हो जाए हमें क्या करना है, उसको फटाफट से हम हीट कर लेंगे। ठीक है, हीट करने लग गए। Is the amount of salt और the sugar और the barium chloride that can be dissolve in the water at a temperature the same? अब देखो डिसॉल्विंग पावर उसकी बढ़ी या नहीं बढ़ी, ये काम आप अपने घर पे भी कर सकते हो, कोई खतरनाक स्टंट नहीं है, आप करते ही होंगे, है ना। तो चीनी को पानी में मिलाना है, टेम्परेचर इंक्रीज कर देना है, और आप देख पाओगे कि और ज्यादा हम उसमें चीनी ऐड कर सकते हैं टेम्परेचर इंक्रीज करने के बाद। फिर any, uh, at any particular temperature a solution that has dissolved as much solute as it is capable of dissolving is said to be a saturated solution. In other words, when no more solute can be dissolved in a solution at a temperature is called saturated solution. जब हम उसमें और चीजें ऐड नहीं कर सकते हैं तो उस पॉइंट को हम बोल देते हैं कि वो saturation आ गया, कोई चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेगा, सारी चीजें वही रीड कर रहे हैं जो ऑलरेडी अभी मैंने आपको बताई है। Okay, the amount of solute present in the saturated solution at this temperature is called solubility. Solubility का क्या मतलब होता है? जब solute की टेंडेंसी, सॉरी, जब solvent की टेंडेंसी होती है solute को अपने अंदर ऐड करने की, जितनी ज्यादा टेंडेंसी होगी solvent की solute को अपने अंदर ऐड करने की, उतनी ज्यादा उसकी क्या हो जाएगी, सॉल्युबिलिटी हो जाएगी। ठीक है, सॉल्युबिलिटी मतलब घोलने की टेंडेंसी कितनी है, नॉर्मल वर्ड्स में अगर बात करें तो हम।
अब if the amount of solute contained in a solution is less than the saturated level, then उसको क्या कहते हैं हम? अनसैचुरेटेड। यानी कि saturation से पहले का जो प्रोसेस है जहां पे solvent के अंदर हम solute ऐड कर सकते हैं, उस पॉइंट को हम कहते हैं unsaturated solution. Okay, what would happen if you were to take a saturated solution at a certain temperature and cool it down? हमने एक सैचुरेटेड solution लिया है और उसको क्या किया, सडनली हमने कूल डाउन कर दिया, उसका टेम्परेचर जो है वो कम कर दिया। We can infer from the above activity that different substances in a given solvent have different solubility at the same temperature. हर एक solute की अलग टेंडेंसी होती है कि वो solvent में किस तरीके से डिसॉल्व होगा। The concentration of solution is the amount or mass or volume of the solute present in a given amount of solution. Concentration की बात हम करें तो concentration से क्या समझते हैं कि कितना solute कितने solvent में प्रेजेंट होगा, उसको हम बोलते हैं concentration. There are various ways of expressing the concentration of solution, but here we will learn only three. बहुत सारे मेथड है, ठीक है। क्लास में भी जब हमने पढ़ा था ना, तभी मैंने सारे मेथड लिखवा दिए थे जो आप इलेवेंथ तक पढ़ोगे, बट यहाँ पे तीन ही मेथड पढ़ने। कौन कौन से? Mass by mass, mass by volume and volume by volume. तीनों का फॉर्मूला सेम है, बस आपको ध्यान रखना है मास है तो ग्राम में लिखोगे, वॉल्यूम है तो एमएल में लिखोगे, और परसेंटेज के लिए हर बार हमें हंड्रेड से मल्टीप्लीकेशन करना है। जैसे यहाँ पे आप फॉर्मूला देख रहे हो मास बाय मास परसेंटेज, तो mass of solute upon mass of solution into hundred. Question में आपको मास ऑफ क्या दिया होगा, solvent दिया होगा, तो आप डायरेक्टली मास ऑफ solvent यहाँ पे पुट नहीं कर सकते हो। आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें solute का मास ऐड करना पड़ेगा और solvent वो ऑलरेडी है, तब जाके मास ऑफ solution बनेगा। तो एक बार इसका जरूर ध्यान देना। सेकेंड है mass by volume percentage of a solution, तो mass of solute mass of solution into hundred, okay, sorry volume of solution, अगर वॉल्यूम की बात करेंगे तो। फिर आता है वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, यानी कि न्यूमरेटर भी वॉल्यूम है, डिनोमिनेटर भी वॉल्यूम है, तो volume of solute upon volume of solution into hundred. ये वाली, ये वाला क्वेश्चन हमने क्लास में डिस्कस किया था और इसके अलावा भी तीन चार और क्वेश्चन है इसी पे बेस्ड जो कि हमने क्लास में देखा था, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार जरूर देख लें। अब फिर है अब इसके बाद आता है सस्पेंशन। सस्पेंशन क्या होता है? Suspension is a non homogeneous system, यानी कि सिंपल है, सस्पेंशन एक heterogeneous mixture होता है, ठीक है, in which solid are dispersed in liquid are called suspension. A suspension is heterogeneous mixture in which the solute particles do not dissolve but remain suspended throughout the bulk of the medium. Particles of the suspensions are visible with the naked eyes. Suspension एक heterogeneous mixture है जिसमें solute के जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफी ज्यादा बड़े होते हैं, हम अपनी, हम अपनी नेक्ड आईज से उसको देख सकते हैं। और क्या होता है, देखो यहाँ पे वो जो पार्टिकल्स है, जो solute है सस्पेंशन के अंदर, वो सेटल डाउन नहीं होते, वो कंटिन्यूअसली क्या, वो अगर हम उसको स्टिर कर रहे हैं तो वो कंटिन्यूअसली स्टिर करते रहेंगे, जैसे ही हम उसको अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं वो नीचे जाके सेटल डाउन हो जाता है। प्रॉपर्टीज में देखोगे आप उसकी प्रॉपर्टीज ऑफ सस्पेंशन, सबसे पहली बात heterogeneous mixture है, यस हम यही इतनी देर से पढ़ रहे हैं, उसको अपने नेकेड आईज से हम देख सकते हैं, ये भी बात हमें पता है। इसके बाद the particle of suspension scattered a beam of light passing through it and make it path visible. जो सस्पेंशन के पार्टिकल्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो लाइट को स्कैटर्ड करते हैं और हमें पाथ विजिबल होता है। वही जब हमने solution के लिए पढ़ा था तो वो लाइट को स्कैटर्ड नहीं करता है, वहां पे पाथ विजिबल नहीं होता है, ठीक है। The solute particle settle down when suspension is left undisturbed that a suspension is unstable. अगर solute जो है वो क्या हो जाता है, नीचे बैठ जाता है, सस्पेंड हो जाता है, इसका मतलब जो हमारे पास solution है वो अनस्टेबल solution है, स्टेबल नहीं है। स्टेबल solution में क्या होता है, solute solvent से अलग ही नहीं होता। Okay, they can be separated from the mixture by the process of filtration. When the particles settle down, the suspensions break and it does not scatter light anymore. क्या हो रहा है, देखो इसमें क्या बात करें, इसको हम फिल्टरेशन के प्रोसेस से अलग कर सकते हैं। ऑफ कोर्स अगर solute और solvent में हमें डिफरेंस नजर आ रहा है, solute के पार्टिकल्स बड़े हैं, तो हम उनको इजीली फिल्टर कर सकते हैं with the help of filter paper. उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को कहते हैं हम फिल्टरेशन। अब when the particle settle down, the suspension breaks and it does not scatter the light anymore. जब सस्पेंशन के सारे पार्टिकल्स नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं, उसके बाद हमें बीम ऑफ लाइट नजर नहीं आती है, पाथ नजर नहीं आती। क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स ही नहीं है जो लाइट को स्कैटर कर सके। यहाँ पे जो सस्पेंशन के पार्टिकल्स है, देखो।
ये सस्पेंशन के पार्टिकल्स है, यहाँ से लाइट आ रही है तो इस पे पड़ेगी तो ये क्या करेगा, उस लाइट को ऐसे स्कैटर्ड कर देगा, जिसकी वजह से पाथ विजिबल होगा। अब ये पार्टिकल्स ही नहीं है, सारे के सारे सेटल डाउन हो गए तो हमें पाथ विजिबल नहीं हो पाएगा। ठीक है, ये थी solution के बारे में। अब इसके बाद जब हम कोलॉइडल solution की थ्योरी पढ़ेंगे तब उसके बाद हम बुक से रीड करेंगे। क्लियर है? जितना हमने नेक्स्ट पिछली क्लास में किया था उतना हमने रीड कर लिया है, बाकी जब नेक्स्ट क्लास में कोलॉइडल solution के बारे में पढ़ेंगे तो इसको भी रीड कर लेंगे। Okay, thank you so much. Read करते रहो और पढ़ते रहो। बाय।